वेलकम टू एग्जाम भी वेचना तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है हम डिसकस कर रहे हैं L.T.T.T. and Commission के लिए Most Important HPGK Current Fair और India GK इतियादी के वीडियोस इससे पहले हमने एक पार्ट को डिसकस कर लिया है यह हमारा दूसरा पार्ट से है अगर आपने L.T. Commission या T.T.T. दिया होगा तो वहाँ पर आपने देखे होंगे कि जो HPGK का है बहुत ज़्यादा महत्पून रोल रहता है लगब 15 या 20 कोशन है जो L.T. Commission और T.T. में पूशे जाते हैं इसी के लिए इस वीडियो को आपके स्मक्ष लाया गया है इसी के साथ आपको बता दूँ जो यह HPGK के कोशन है यह HPP Forest Guard and HP Police Constable के लिए भी महत्पून है इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें इसी के साथ वीडियो को लाइक शेर और चैनल को स आमतोर पर आइस स्केटिंग मेदान के रूप में जाना जाता है तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा तो वो होगा भी नाकोजीन और यह किन और में स्थित है अगला कोशिन है शक्ती देवी मंदीर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में स्थित है तो जो शक्ती में कांगडा की लेक की लूट पाट की थी तो यहाँ पर सही बिकल्प हो जाएगा सात्मी हमले में तो जो सात्मा हमला था यह महमूद गजनबी ने कांगडा पर किया था और यहाँ पर बहुत सी लूट मार भी की थी कई वार यह प्रश्मी बनता है कि जो महमूद गजनब 1449 में ठीक है याद रखिएगा ये भी प्रशन बन सकता है कि जो सेनापती बेंचूरा था किस सेनासेस बंदी था तो ये सिक सेनासेस बंदी था और ये भी प्रशन बन सकता है कि सेनापती बेंचूरा हिमाचल परदेश के किस थान में आया था तो ये मंडी में आया था और वाय था 1839 में याद रखेगा इस तरह से प्रशन गुमा फिरा कर पूशे जाते हैं अगला कोशन है कांग्रेस पार्टी की राजनेतिक सवा किस बर्ष सुजानपुर टिहरा के ताल में आयुजित की गई थी तो ये की गई थी 1927 में अगला कोशन है हिमाचल परदेश राज्य विद्यूत मंडल किस बर्ष स्थापित किया गया था तो ये किया था 1971 में ठीक है अगला कोशन है कैरियर पॉइंट यूनिवस्टी हिमाचल परदेश की किस जिले में स्थित है तो ये होगी हमीरपूर में आपको यहां बता देता ह हूँ जो भी बच्चे एल्टी कमिशन या एल्टी टेट की त्यारी कर रहे हूँ उन्हें हिमाचल परदेश में जितनी भी प्राइबेट यूनिवस्टी है उस टॉपिक को एक वार अवश्य देख लेना है क्योंकि यहां से प्रशन अवश्य बनता है अगला कोशिन है मारकंडा मेला हिमाचल परदेश के किस जिले में मनाये जाता है तो यह मनाये जाता है बिलासफूर में अगला कोशिन है परसित चत्रारी यात्रा हिमाचल परदेश के किस जिले से निकलती है तो देखिए अभी हमने चत्रारी मेला पड़ा था और यहाँ पर जो चत्रारी यात्रा है तो यह चमबा से निकलती है यहाँ पर सही बिकल्ब ए हो जाएगा अगला कोशन है 16 सिंगी धार हिमाचल प्रदेश के कि जिले में स्थित है तो जो 16 सिंगी धार है ये आपके हमीरपूर में स्थित होगी यहाँ पर सही बिकल्प सी हो जाएगा अगला कोशन है पंदरा करेरी जील हिमाचल प्रदेश के की जीले में स्थित है तो दोस्तों जो करेरी जील है ये कांगरा में स्थित है सही बिकल्प यहाँ पर यह हो जाएगा अगला कोशन है लोसार मिला हिमाचल प्रदेश के की जीले में मनाए जाता है तो जो लोसार मेला है ये आपके कांड़ा में मनाय जाता है सही भी कल्प यहां पर भी हो जाएगा अगला कोशिन है यहां पर बिख्यात भीवूती श्री लालचन प्राथी हिमाचल प्रदेशी किस जिले के रहने वाले थे तो ये थे कुल्लू के यहां पर आपको प्रशन दिखाई नहीं दे रहा हुआ प्लर हो गया है मैं फिर से आपको पढ़ा के बता देता हूँ यहां पर पूछा गया है कि विख्यात भीवूती श्री लालचन प्राथी हिमाचल प्रदेशी किस जिले के रहने वाले थे तो यह थे कुल्लू के तो कई बार यह प्रशन भी बनता है कि जो लालचन प्राथी कि कला के अंदर है यह कहां पर सित है तो यह भी कुल्लू में ही स्थित है यह जो लालचन प्राथी है इनके याद में से बनाये गया है और यह ढालपूर में स्थित है अगला कोशिन है अठारा ताबो मठ हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है तो जो ताबो मठ है ये हिमाचल प्रदेश के लाहुस पीती के काजा उपमंडल में स्थित है यहाँ पर सही बिकल्प ए हो जाएगा आपके लिए एक प्रशन छोड़ देता हूँ आपको बताना है कि जो मसरूर रॉकर टेंपल्स हैं ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है और इने किस नाम से भी जाना जाता है ठीक है ना आपको इसका उत्तर अवशिय देना है अगला कोशन है बिलासपूर नगर की स्थातना इनके द्वरा की गई थी तो बताना है कि बिलासपूर नगर की स्थातना की इनके द्वरा की गई थी तो ये की गई थी राजा दीपचंद की द्वरा सही बिकल्प यहाँ पर भी हो जाएगा अगला कोशन है शिमला की यात्रा करने वाले भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थी तो जो शिमला की यात्रा की थी भारत के पहले गवर्नर जनरल के द्वरा तो ये हो जाएंगे लॉर्ड M. हर्स्ट सही बिकल्प यहाँ पर D हो जाएगा अगला कोशन है बिशब कॉर्टन स्कूल हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है प्रशन इस परकार से भी बन सकता है कि जो बिशब कॉर्टन स्कूल है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है तो यह शिमला में है यहाँ पर प्रशन कुछ इस परकार से पूछा गया है कि जो Bishop Cotton School है शिमला में स्थित है इसको शिमला में कब शुरू किया गया था तो यह किया गया था 1869 AD में कब किया गया था 1869 AD में और यह Bishop Cotton School शिमला में है इसे BCS भी कहा जाता है, शौट में, BCS अगला कोशिन है, कांगड़ा में सबसे पहले भुकम पी आपदा कब आई थी? तो ये आई थी, 4 अप्रेल 1905 को, तो सिदे सिदे 1905 बोल सकते हैं, पर जो exact date होगी वो होगी 4 अप्रेल 1905, ठीक है ना? अगला कोशिन है, हिमाचल प्रदेश Board of School Education किस बर्ष धर्मसाला में स्थानेंतरित किया गया था? तो ये किया गया था 1993 AD में, इस वीडियो से पहले हमने एक वीडियो डिस्कीस की थी, उसमें पूछा गया था कि जो हिमाचल प्रदेश Board of School Education है, ये कहां पर सित है? तो यहां पर कांगरा मासा दर्मसाला का कांगरा, तो यहां पर इसकी तीथी पूछी गई है, इस परकार आप देश सकते हैं, प्रशन को किस परकार से गुमा फिरा कर पूछा जाता है? चामेरी 3 पन बिजली परियोजना की कारण बेन अभी करण कौन सी है? अर्थात, जो चामेरी 3 पन बिजली परियोजना है, इसको किस कंपनी के दवरा शुरू किया गया था? तो यह किया गया था, NHPC के दवरा, कौन सी? NHPC. अगला कोशन रहेगा यहाँ पर हिमाचल के संदर्व में पाबुची और पंडबानी का क्या अर्थ है तो जो पाबुची और पंडबानी है हिमाचल के संदर्व में यह हिमाचल प्रदेश की लीपियों के तौर पर जाना जाता है यहां पर सही भिकल्प यह हो जाएगा अगला questions है 26 हिमाचल प्रदेश पास्ट प्रजेंट एंड फ्यूचर के लेकग कौन है क्या पुस्तक का क्या नाम है हिमाचल पास्ट प्रजेंट एंड फ्यूचर इसके लिकग हो जाएगे देवराजश शर्मा यहाँ पर सही बिकर्प D हो जाएगा अगला कोशिन है हिमाचल के कांगरा जिली का मुख्याले कहाँ पर सित है जो हिमाचल प्रदेश के कांगरा जिला है इसका मुख्याली आपको उताना है कहाँ पर सित है तो यह हो जाएगा धर्मशाला में ठीक है न अगला कोशन है 2011 के जनगन्ना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लेंगिक अनुपात है तो ये हमने पीछे भी पढ़ा था तो ये हो जाएगा 972, 972 अगला कोशन है इनमें से कौन सा हिमाचल प्रदेश का प्रशाषनिक मंडिल नहीं है तो जो हिमाचल प्रदेश का प्रशाषनिक मंडल नहीं होगा तो बो हो जाएगा हमीरपूर बागी कौन-कौन से हैं कांगडा, मंडी और शिमला अगला कौकशन यहां पण पर रहेगा, देवली मतस्य पालन किंदर हमाचल प्रदेश से किस जिले में स्थित है, तो जो देवली मतस्य पालन किंदर है, यह आपके बिलास्पूर में स्थित हो जाएगा अगला कोशन है, एτο हाथी धार हिमाचल प्रदेश ये किस जिले में स्थित है तो जो हाथी धार है ये हिमाचल प्रदेश के चमबा जिले में स्थित है याद रखीगा इंपोर्टेंट है आपको बताना है 16 सिंगी धार हिमाचल परदेश के किस जिले में स्थित है ये प्रशन आपके लिए छोड़ देता हूँ अगला कोशन है पहाली गांदी बावा काशी राम हिमाचल परदेश ये किस जिले से सबंदित थे तो ये थे कांगडा से कौन पहारी गांधी बावा कांशी गाम अगला कोशन है सोरांग जील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है तो जो सोरांग जील है ये हिमाचल प्रदेश के किन नौट जिले में स्थित होगी यहाँ पर जो सही बिकल्प भी हो जाएगा अगला कुशन देख लेते हैं यह है डूंगरी मेला हिमाचल परदेश एक किस जिले में मनाए जाता है तो यह कुल्लू के मननाली में मना जाता है याद रखेगा इसको भी अगला कुशन है मुरंगला परवत शिखर हिमाचल परदेश एक किस जिले में स्तित है तो यह हो जाएगी लाहुल स्पिती में अगला कुशन है माहुना गमेला हिमाचल परदेश एक किस जिले में मनाए जाता है तो जो माहुना गमेला है यह मंडी जिले में मनाए जाता है अगला कोशिन है हिमाचल प्रदेश के प्रतम मुख्य नियाईधिश कौन थे? तो ये हो जाएंगे जस्टिस M.H. बेग कौन थे? जस्टिस M.H. बेग इंपॉर्टन प्रशन है बहुत सी प्रिक्षामी से पूछा जाता है अगला कोशिन है सबसे पूराना हिमाचल प्रदेश का सबसे पूराना अखवार है तो कई वार ये प्रशिन बनता है कि जो गिरी राज हिमाचल प्रदेश का नियूस पेपर है इसका संपादन या प्रकाशन कहां से होता है? तो ये होता है शिमला से अगला कोशिन है हिमाचल परदेश के भज्जी अधिराज्जिय के संस्थापक कौन थे तो हिमाचल परदेश की जो रियासत थी भज्जी इसके संस्थापक का नाम था चारू राजा सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा अगला कोशिन है हिमाचल पर्देश के नूरपुर राजशाही के आखरी शाषक कौन थे तो ये हो जाएंगे बीर सी हैं सही विकल्पी यहाँ पर एह हो जाएगा अगला कोशिन है हिमाचल प्रदेश के किस तहसील में ताबो मट स्थापित की गई थी तो ये थी लाहल स्पीती के काजा में ये प्रशन भी रिपीट है पीछे हमने इसको डिसक्स किया है अगला कोशिन है संसार्चन दो किस वर्ष कांगडा के राजा बनी थे तो जो संसार्चन दो थे तो ये कांगडा के राजा बने थे 1775 AD में यहाँ पर सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशिन है हिमाचल परदेश पार्ट सी राजे किस वर्ष बना था तो जो हिमाचल परदेश है ये पार्ट सी राजे बना था 1951 AD में यहाँ पर सही बिकल्ब C हो जाएगा अगला कोशने हिमाचल परदेश पार्सी राजे का बना था तो ये बना था 1951 में अगला कोशने हिमाचल परदेश का कौन सा जिला आलू के उत्पादन में सबसे बड़े क्षित्रफल बाला जिला है तो ये हो जाएगा शिमला जिला तो ठीक है न ये पूछा गिया है आलू के उत्पादन में सबसे बड़ा शित्रफल के अधार पे हो जाएगा शिमला वैसे लाउस पिती में भी खेती वाली की जाती है आलू की अगला कोशने हिमाचल परदेश की सबसे पूरानी परन बिजली परियोजना कौन सी है अगला कोशने 95 इसमें पूछा गिया है हिमाचल परदेश की किस घाटी में चाय उगाई जाती है तो ये उगाई जाती है कांगरा घाटी में डी सही विकल्प हो जाएगा